साथ यो बीटे आठ साल की तुलना, अगर आप उसके पहले के तीन दसक से करेंगे, तो एक बात जरूम नोट करेंगे, हमारे देश में, रिफॉर्म्स की जरूरत तो हमेशा से महसूस की जाती रही थी, लेकिन पॉलिटिकल विल पावर के हमेशा कमी रहती थी. पिछले तीन दसकों में लगातार बनी रही राजनितिक अस्थिर्ता के कारां, देश ले लंबे समय तक पॉलिटिकल विल पावर की कमी देखी. इस वज़र से देश रिफॉर्म्स से बड़े फैसले लेने से दूरी रहा है। 2014 के बाद से हमारा देश राजनितिक इछाशक्ति को भी देख रहा है और लगातार रिफॉर्म्स भी हो रहे हैं। हमने दिखाया है कि अगर इमानदारी के साथ, इच्छा शक्ति के साथ, रिफॉर्म्स की प्रक्रिया को आगे बढ़ाई जाएं, तो जन समर्थन अपने आप बढ़ता है। फिंटेक का उधारन हमारे सामने है, जिस देश में कभी बैंकिंग, बैंकिंग ही एक प्रिविलेज मानी जाती थी, उसी देश में फिंटेक, सामान्य, नागरिकों के जीवन को बदल रही है। जहां कभी बैंकों के प्रति भरोसा कायम करने लिएके, बहुत सारी महनत करने पड़ती थी, वहां अब दुनिया की, दुनिया की 40 प्रतिशत, 40 परसेंट, डिजिटल टांजिक्शन हिंदुस्तान वे हो रही है। हमारे हिल्ट सेक्टर को भी ये माना जाता था कि किसी बड़ी चुनोती को रिस्पॉंड नहीं कर पाएगा। लेकिन हिल्ट सेक्टर में रिफॉंड की देश की इच्छा शक्ति का परिणाम हमने 100 साल की सबसे बड़ी महमारी के दोरान अनुभव किया। कोरोना ने जब दस्तक दी तब हमारे पास PPE किस्ट बनाने वाले मैनुफेक्टर ना के बराबर थे। कोरोना स्पेसिफिक ज़रूरी इंफ्रास्टेक्टर भी नहीं सा लेकिन देखते ही देखते ग्यारा सो से अधिक PPE मैनुफेक्टरर्स का नेटवर्क भारत में तयार हो गया। कोरोना की टेस्टिंग के लिए भी शुरुआत में कुछ दर्जन लेप्स थी। बहुत कम समय में देश में डाई हजार चे अधिक टेस्ट लेप्स का नेटवर्क बन गया। कोवीड वैक्सिन के लिए तो हमारी याँ चिंता जता ही जा रही थी कि हमें विदेशी वैक्सिन मिल पाएगी भी या नहीं। लेकिन हमने अपनी वैक्सिन त्यार की इतनी वैक्सिन बनाई कि भारत में भी एक सो नब्बे करोड से जादा डोज लगाई चाह चुकी है। भारत ने दुनिया के सो से अधिक देशों को भी वैक्सिन बेजी है। इसी प्रकार मेडिकल एजुकेशन में भी हमने एक के बाद एक अनेग रिफॉर्म किये। इसी का परणाम है कि बीते आठ सालों में मेडिकल कॉलेज की संख्या तीन सो असी से बढ़कर छेसो से भी अधिक हो गई है। देश में मेडिकल की ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट की सीटें नब्बे हजार से बढ़कर डेड लाग से उपर हो चुकी हैं।